हेलो फ्रेंट्स वेर्कम तो मैं चानल आज हम चेस्ट 18 इंच की प्रिंसेस कट ब्लाउज की पेपर कटिंग देखेंगे सबसे पहले हम उसका मैजरमेंट देखेंगे चेस्ट है 28 इंच फुल लेंध है 12 इंच आर्मोल है पाच इंच शोल्डर है साड़ पाच इंच फ्रंट नेक है पाच इंच बैक नेक है साथ इंच स्लीव की लेंध है साड़ चार इंच स्लीव फिटिंग है साड़ पाच इंच स नेकी चोड़े लेंगे हम 12 इंच, शोल्डर लेंगे हम 15 इंच, ब्रैक नेक लेंगे हम 17 इंच में लाएंगे, इस तरह से हम इसका बॉक्स बनेंगे, यहां पर हम बॉक्स बनेंगे, यहां से, आदा इंच, आदा इंच की पोनेशान लगा के, नेक के शेप देंगे, आप चाहिए कोई भी शेप दे सकते हो, इस तरह से, अब हम यहां से, आर्मॉल लेंगे, आर्मॉल है, पाच इंच, उसमें मादा इंच मिलेंगे, ऐसे पाच इंच, आदा इंच हम ने शोल्लर स्चेप दे निकले लिया है, यहां से मादा इंच में लगाएंगे, और यहांसे शोल्लर के लिए शेप देंगे इससे शोल्लर फिटिंग अच्छे से होती है यह ओप्षनेल आप दें भी सकते हो इस तरह से यहांसे हम चेस्ट का वान फॉर्थ लेंगे अठाइसे इंच का वान फॉर्थ ए सेवन इंच सेवन इंच में हमें एक पॉइंट देंगे और उसमें हम देड़ इंच मिलाएंगे नाइन इंच इस तरह से मैंने नाइन इंच का यह पेपर कट किया हुआ है अब इससे हमें यह तिनों पॉइंट मिलाएंगे अब यहांसे आर मोल के लिए हम देड़ इंच पिनिशन लगाएंगे देड़ इंच पिनिशन लगाके इसे हम आर मोल का शेप देएंगे इस तरह से यहांसे हम आद इंच अंदर क्योवर लेके इस तरह से और यहांसे हम टक्स के लिए निशन लगाएंगे साड़ी इंच में हम निशन देएंगे ओपर के और चार इंच में इस तरह सीधी लाइन देएंगे और इसके साड़ी से हम दोना आद आद इंच वे निशन लगाएंगे इस तरह से आदा इंच के वे निशन लगाएंगे तुच्छी लाइन से इसके जोइन करेंगे यह हमारा ब्यक टक्स हो गया अब हम फ्रेंट की कटिंग करेंगे इसके लाइन से कटिंग करेंगे कर जिए वे और त्री घृड़ा हमारा कि जान देग तुच्छी अवल अपया आद करेंगे कि प्रिंसे स्काट व्लाउच की बैक साइड की कटिंग तयार है अब हम फ्रेंडिस कटिंग करें है यह हमने दूसरा पेपर लिया है सिंगल है यहां से हम पहले गले की चोड़ा लेंगे यह यह 17 इंच शोल्डर है और फाट इंच फ्रेंट नेक है कि फ्रेंट नेक है पाच इंच उसमें माद इंच मिलाएंगे इसलाई के लिए सब्सक्राइब अपिनेशन लगाएंगे इसका भी बॉक्स बनाएंगे पहले करें तो वैंट इसा है बछक्स में आखिन दीटी दीटेंगे है जिमसे मादा इंच के में इस्लूपा मैंने में हैं निबधुत इंच फिर्ली खा सब्सक्राइब जोल्डर शेप के लिए आदे इंच पिनिशन लागेंगे इस तरह से चेस्ट का वान फॉट लेंगे 7 इंच इसमें 1.5 इंच में लाएंगे 8 इंच इसमें 1.5 इंच इसमें 1.5 इंच पिनिशन लाएं अब हम इतिनों पॉइंट में लाएंगे कि यहां से हम वापस एक इंच इक्ष्ट्रा डेंगे इसका हम सेंटर निकालेंगे पाची इंच का डाएंच डाएंच के यहां से हम आदे इंच पिनिशन लाएंगे आर्मोल शेप के लिए पॉण इंच पिनिशन लाएंगे अब इसे हम आर्मोल का शेप देंगे कि यहां से हम तैंटर डाएंच पिनिशन लाएंगे बेक साइड कर भी हमने फुल लेंद ली 12 इंच उसमें एक इंच मिला है तेरा इंच हमने बेक साइड और फ्रन साइड की दोने फुल लेंद में हमने वन पलस किया है है कि है कि यहां से हम वेश्ट का वन 4 लेकर मैं कि देड इंच में लैंगे वेश्ट है है इसके हमें वेश्ट का वन फॉत लेकरन देड लेंगे लेना है 8 इंच और एक इंच ही हम एक्ष्टा लेंगे इस तरह से नुति सभी प्ववि हुआं से मिला लेंगे अचिशा है निकल लिया है यह हमने आरमोल कट कर लिया है अब हम यहाँ से शोल्डर का सेंटर निकालेंगे, तीन इंच, तीहां देडे इंच फिनेशान लागाएंगे, यहांसे ठीक नीचे हम एक पॉइंट लागाएंगे, उसके सीधा हम नीचे के ओर पॉइंट लागाएंगे, यहांसे हम साड़ितीन इंच के उपर एक पॉइंट लागाएंगे, एक सीधी लाइन देएंगे, और एक एक इंच में नीचे के ओर से, एक एक इंच लेंगे, हम यहांसे हम एक टक्स पॉइंट के लिए हम तिरचे लाइन देएंगे, इस तरह से, और यहांसे हम आर्मल के तरप इसे मिलाएंगे, इस तरह से, यहांपे जोलने आने को होना, इसलिए हम यहांसे कट रेंज पे थोग उड़ा सा, हलका सा इस तरह स सिफ देंगे इस तरह से अब इसे हम कट करेंगे करेंगे इस तरह से हमें सिंटर में से कटनी करना है इसके साइट से जो हमने कॉटर इंच पिलिया है वहां से कट करना इस तरह से करेंगे हम इस तरह से प्रिंसेस कर यह हमने अल्रोड़ी बड़ा हुआ है यहां से एक इंच हमने जो एक टर लिया था तो यह हमने यहां से बड़ा के लिया हुआ है वैसे हमें दूसरे पेपर बढलानी के जोर्णत नहीं है अभ़े हम س्लिव के नंगे यहां से हमने और मायल लिया और मोल को पाच इंच उसमें दो इंच मिले oid यह चाड़ेंगे चारईंच थुआ 1 2 इंच मिल्ध… और यहां से हम एक इंच लेए यह हमने बंड साइड यह ओपन साइड के साइड से हमने तीन इंच लेंगे तो आर मुलक शेब देने के लिए अब से आर मुलक शेब देंगे इस तरसे और यहांसे हम स्लीव फिटिंग लेंगे स्लीव की फिटिंग है पाचींच उस मेक इंच मिलेंगे चेंच तरसे तीर चिलाएं देंगे अब इसे हम कट करेंगे एक के जुटा के यह से कट करें जिसको इस तरसे इसलीव इस तरसे बैक साइड और इसलीव इस तरसे बैक साइड और इसलीव यह बैक पार्स हो गए और इस फ्रेल का पाट इस तरसे आठे सिंज चेस्ट की प्रिंसेस कट बलावुच की पेपर कटिंग तैयारे अगर आपको मेरा फीडियो पसान यात लाइक की जए ब्लिस सब्स्क्राइब मैं चानल थेंग यह उपर वाचिक मैं वीडियो झाल झाल